NCP चीफ शरत पवार नी दहीमा अने दूधमा पग रागती राजनीती समय समय पर सवन ने चौकावे छे हवे विपक्षी एकतानी दुहाई आपी ने दानी मामले JPC ना व्रोध मामले पवारे पल्टी मारी छे पल्टी मार्वी शरत पवानी राज की एक खासी अच्छे अदानी मामला पर JPC नी रचनानी विपक्षी नी मांगली ने खोटी गणावनारा NCP चीफ हवे पल्टी गया चे पवारे कहूं छे के विपक्षी एकता माटे जो एच जरूरी छे तो हूँ JPC नी रचनानो विरोध करिश नहीं शॉर्ट सेलिंग फर्म हीडन बर्ग ना अदानी ग्रूप परना एहवाल बाद थी ग्रूपने कंपनियों मा उतार चड़ाव चालू छे और रिपोर्ट ने लेने विपक्ष सतत जे पीसी नी रचना करीने तपास नी मांगनी करी रहूं छे शरत पभारे एक टेलिविजन चैनल साथी नी बादचीत मा कहूं छे के विपक्षी दड़ो मां मारा दोस्त जो जेपीसी नी तपास पर अड़क छे तो पची एकता माटे हूँ तेनो विरोध करिश नहीं हूँ तेमना विचारो थी सम्मत नथी परन्तु आ नक्की कर्वा माटे अमे विपक्ष तरीके एक छिए हूँ तेमनो साथ आपेश परन्तु आमे जेपीसी नी तपास ने लेने जीद करिशू नहीं महत्व पोन छे के शुक्रवारे पवारे कहूं हातू के जेपीसी नी रचना नो कोई अर्थ न थी कार्ण के समिती मा भाज अपनी जे बहुमाती हाशे और विपक्ष लगुमाती मा रहेशे अपनी उपिनियां रखने के लिए आजाद है उसके लिए हम क्यों जिम्मेदार है लेकि जो कांग्रेस पार्टी को सही लग रहा है कांग्रेस पार्टी कर रही है और 18 पार्टी का जो कटवंधन ने पनी उनिटी दिखाई है चाहे रहुल गांजी जी की सजाव पर या जो अडानी के मुद्दे के उपर संसद में ओ भी है पवारे कहूं छे के जेपीसी नी रचना संसद मा राजकिये पक्षोना संसदों नी संख्याने आधारे थाये शे भाजपना बसो थी वधारे संसदों छे आने 21 सदस्यो वाडी जेपीसी मा तेना महतम संसदों हशे विपक्षना 5 थी 6 संसदों हशे तेवमा आटली ओची संख्या पर विपक्ष ना सांसदो केवी रिते प्रभाव शाडी भूमी का अदा करी शक्षे तेम छता पन लोको जो जेपी सिनी मांगनी परज अडेला रहशे तो पची एकता बनावी राखव माटे हूं तेमनों साथा पेश महत्व पूर्ण छे के आना पहला एंसीपी चीफ शरत पवारे अदानी मामले संसद ने ठप करवा मामले पन सवाल उठावे हाता ब्यूरो रिपोर्ट जे अस्डवी